नमस्कार, जय हिंद, मैं हूं रौनक और आप देखना शुरू कर चुके हैं रणतंत्र। और आज के शो की शुरुआत हम जय श्री राम के साथ करेंगे, क्योंकि आज जैसे पावन दिवस पर भी एक झगड़ा चल रहा है बाबा। ऐसा लगता है मैं आपको सिर्फ झगड़ा बताने आता हूं, नहीं, लेटेस्ट झगड़ा एक बार फिर कोहली और रोहित फैंस के बीच हुआ है। असल में बात यह है कि आज है ram mandir में प्राण प्रतिष्ठा और इस समारोह के लिए देश भर के नामी गिरामी लोगों को न्योता भेजा गया, जिसमें कई सारे क्रिकेटर्स भी शामिल हैं। सचिन तेंदुलकर, महेंद्र सिंह धोनी, कपिल देव, कोहली, गावस्कर, कुंबले, सहवाग, गांगुली, अश्विन समेत कई क्रिकेटरों को इन्विटेशन मिला है और इनकी फोटोज वायरल हुई। लेकिन अगर किसी की प्राण प्रतिष्ठा का इनविटेशन मिलते ही फोटो नहीं डली थी तो वो थे रोहित शर्मा। ऐसे में कोहली के फैंस ने मजे लेना शुरू कर दिया कि रोहित शर्मा को नहीं बुलाया क्या। इस पर रोहित शर्मा के फैंस का कहना था कि ऐसा हो ही नहीं सकता है कि भारतीय टीम के कैप्टन को ना बुलाया जाए। लेकिन कोहली फैंस सबूत पर अड़ गए। उन्होंने कहा कि अगर इन्विटेशन मिला है तो फोटो दिखाओ ना। लेकिन पूरे विवाद की जड़ ही यही है कि फोटो नहीं है। लेकिन रोहित के फैंस को मैं बोलना चाहूंगा कि आप लोग टेंशन न लें, मैंने अपने विश्वसनीय सूत्रों और कई सारे रिपोर्टर से पता कर लिया है, रोहित शर्मा को इन्विटेशन मिला है। अब इन क्रिकेटर्स में से जाएंगे कितने लोग ये नहीं पता। हालांकि सुनने में आया था कि विराट कोहली ने प्राण प्रतिष्ठा समारोह में जाने के लिए बीसीसीआई से छुट्टी मांगी थी, क्योंकि इस वक्त पूरी टीम इंग्लैंड सीरीज की तैयारी कर रही है। तो आज के लिए खिलाड़ियों को भले ही छुट्टी मिल जाए, कल से सब काम पर वापस लग जाएंगे, क्योंकि इंग्लैंड को हल्के में लेना नासमझी होगी। इंग्लैंड भले ही वर्ल्ड कप में इंडिया से जलील होकर गई हो, लेकिन उसके बावजूद इस टेस्ट सीरीज में आपने अगर इंग्लैंड को हल्के में ले लिया तो भारी पड़ सकता है। इसकी क्या वजह है, आइए आपको इस वीडियो में बताते हैं। और एक बार आपको डिस्क्रिप्शन में भी लेकर जाते हैं, जहां पर हमने कीवी ऐप का लिंक डाला है, उस पर क्लिक करके इस ऐप को डाउनलोड करो। क्रिकेट और उसके अलावा भी अलग-अलग कैटेगरीज के कई सारे आसान से सवालों वाले क्विज खेलो और अपनी नॉलेज को दिखाकर ढेर सारे पैसे जीतने का मौका पाओ। जल्दी से डिस्क्रिप्शन में जाओ, कीवी ऐप का लिंक दिया है, इस ऐप को अपने फोन में डाउनलोड कर लीजिए। अब आते हैं रीजन नंबर वन, इंग्लैंड को हल्के में नहीं लेने का। क्या रीजन है? बैजबॉल। जी हाँ, ये शब्द याद कर लीजिए और रट लीजिए, क्योंकि आने वाले डेढ़ महीनों में हमारे अखबारों के स्पोर्ट्स सेक्शन में यह शब्द बहुत ज्यादा देखने, सुनने और पढ़ने को मिलेगा। बैजबॉल एक वो टर्म है जो इंग्लिश मीडिया ने उस क्रिकेटिंग अप्रोच को दिया है जिस अटैकिंग अप्रोच से इंग्लैंड ने अटैकिंग क्रिकेट खेलना शुरू किया था, जब उनके कोच ब्रैंडन मैकुलम बने थे। उसी वक्त टीम के कप्तान बने थे बेन स्टोक्स, और इंग्लैंड वालों ने टेस्ट क्रिकेट ऐसे खेलना शुरू कर दिया जैसे पाकिस्तान वाले टी ट्वेंटी भी नहीं खेल पाते। इस अप्रोच ने दुनिया भर के क्रिकेट प्रेमियों का ध्यान अपनी तरफ खींचा। जो ट्रेडिशनल तरीका टेस्ट खेलने का था वो इंग्लैंड ने एकदम बदल कर रख दिया, और खास बात यह है कि इससे उनको रिजल्ट भी मिला। उसके बाद से इंग्लैंड ने 19 टेस्ट मैच खेले हैं, जिसमें से 13 जीते हैं, और बड़ी बात यह है कि वो अभी तक एक भी टेस्ट सीरीज हारे नहीं हैं। इंडिया से बैजबॉल का पाला सिर्फ एक बार पड़ा है, जहां पर हम टेस्ट मैच हार गए थे। लेकिन जब से बैजबॉल बना है तब से लोगों ने यही कहा है कि इसको असल में सक्सेसफुल तभी कहा जाएगा जब इंडिया में सक्सेसफुल होगा। तो दोस्तों, सीट की पेटी बांध लीजिए, बैजबॉल इंडिया आ चुका है और 25 जनवरी से हैदराबाद में इसकी शुरुआत हो रही है। क्या ब्रैंडन मैकुलम की इंग्लैंड की टीम इंडिया की पिचों को देखते हुए अप्रोच चेंज करेगी या पेल डालो जो होगा देखा जाएगा वाली नीति पर अटल रहेगी? देखते हैं, वो तो टाइम बताएगा। रीजन नंबर दो जिसकी वजह से हमको इंग्लैंड को हल्के में नहीं लेना चाहिए वो है जो रूट।
वंस इन ए जनरेशन वाले खिलाड़ी जो रूट, अगर ये ना होते तो कोहली से मिलाने के लिए इंग्लैंड के पास कोई ना होता, लेकिन खिलाड़ी वाकई शानदार है। नंबर देखो यार, 135 टेस्ट मैच में 11,000 से ज्यादा रन और 50 से ज्यादा की स्ट्राइक रेट। यही नहीं, 30 इंटरनेशनल टेस्ट शतक भी। मतलब महानता इसी बात में है कि कोहली से भी एक शतक ज्यादा है इनके पास टेस्ट क्रिकेट में, है कि नहीं। और पता नहीं इंडिया के खिलाफ इनमें क्या सुपर पावर आ जाती है कि हमको बहुत ज्यादा पेलते हैं। लास्ट टाइम भी जब इंग्लैंड आई थी तो उनके बाकी बल्लेबाज हमारी पिचों पर डांस कर रहे थे, लेकिन जो रूट वहां भी सख्ती से खड़े रहे। इस बार भी इंग्लैंड इंडिया को किस तरह से कंपटीशन देती है ये जो रूट की परफॉर्मेंस पर ही डिपेंड करेगा। अब बढ़ते रीजन नंबर तीन, जेम्स एंडरसन। आज ram mandir में प्राण प्रतिष्ठा है और जब मैं मंदिर जाऊंगा तो सबसे पहले यही प्रार्थना करूंगा कि भगवान मुझे इतनी शक्ति देना जितनी तुमने जेम्स एंडरसन को दे रखी। मैं स्कूल में था तब से ये आदमी खेल रहा था, मैं कॉलेज पहुंचा तब भी खेल रहा था, मैंने नौकरी कर ली इसने खेलना नहीं छोड़ा, मेरी शादी हो गई इसका करियर खत्म ही नहीं हो रहा है, छठी बार ये आदमी इंडिया टेस्ट सीरीज खेलने आ रहा है। मेरी इस उम्र में इसको बॉलिंग करते देख पीठ में दर्द हो जाता है और ये आदमी साल दर साल लगातार 40 से ज्यादा का होने के बावजूद तेज गेंदबाजी करे जा रहा है, करे जा रहा है। और टीम इंडिया के लिए स्पिनिंग ट्रैक होने के बावजूद सबसे बड़ा खतरा हमारे लिए यही है। तो ये वो कारण है, ये वो रीजन है जो मैंने आपको इस वीडियो में बताया, जिनकी वजह से मुझे लगता है कि इंग्लैंड की टीम इंडिया के लिए चैलेंजिंग साबित हो सकती है। अगर आपके पास और भी कारण और भी रीजंस हैं तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। हम आपसे मिलेंगे कल एक और नई वीडियो के साथ। वीडियो देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, Facebook पे देख रहे हो तो हमारे पेज को जरूर लाइक करना। डिस्क्रिप्शन में आपके लिए कीवी ऐप का लिंक दिया है, उस पर क्लिक करके इस ऐप को डाउनलोड करिए। क्रिकेट और, और भी कैटेगरीज के अलग-अलग क्विज हैं, अपने नॉलेज का इस्तेमाल करके उन क्विज को खेलिए और ढेर सारे पैसे जीतने का मौका पाइए। फिलहाल निकलते हैं, कल यहां पर मिलेंगे। Thank you for watching. जय हिंद, जय BHARAT.